हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताऊंगा, ना कोई टेक्नीशियन को बिना बुलाए आप दो तीन हज़ार फालतू में ना वेस्ट करके कैसे आपका घर का ac आप खुद ही साफ़ कर सकते हो और ठंडा ठंडा हवा का एंजॉय कर सकते हो। तो पूरा वीडियो को डिटेल्स में देखिए। यहाँ पे देखिए ac का जो ऊपर का कॉर्नर में है थोड़ा सा गैप है, उसको आराम से उठा देना है उसका फ्रंट पैनल को। उसके बाद ऐसा उठा के ये दो उसका एयर फिल्टर है, उसको धीरे से अनलॉक करना है, मतलब खाली ऊपर की तरफ उठा देना है। उठा देने से आराम से वो उठ जाता है और उस दोनों को निकाल देना है। इसके ऊपर दिखाऊंगा आपको कितना डस्ट लगा रहता है। आपको लगता है कि मैं ac से ताज़ा हवा और फ्रेश हवा का मज़ा ले रहा हूँ, बट देखो आप कितना डस्ट, कितना डस्ट के साथ ये हवा आ रहा है और हम सांस ले रहे हैं। अभी देखो इसके ऊपर कितना धूल मिट्टी बैठा हुआ है, आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये देखो कितना डस्ट लगा हुआ है, हमें लगता है कि फ्रेश हवा है। अभी बताओ तो आप रेगुलरली इसका ac को ऐसा दो हर तीन चार महीने में क्लीन कर सकते हो। तो उसको निकालने के बाद सीधा बाथरूम में ले लो और एक बकेट में पानी और डिटर्जेंट कुछ डाल के उसको अच्छे से धो लो। सीधा डायरेक्ट वॉश कर लो, कोई दिक्कत नहीं, कुछ ख़राब नहीं होता है। उसके बाद उसको अच्छे से ऐसे क्लीन कर लो। फिर मैं बताता हूँ, इसको क्लीन करने के बाद उसको ड्राई करने के लिए ऐसा पानी निकाल दो, उसमें से ड्राई कर लो। दस पंद्रह मिनट फैन में रख दोगे तो वो पूरा ड्राई हो जाता है। फिर यहाँ पे आप झाड़ू के साथ या ब्रश के साथ या कोई कपड़े के साथ आप आराम से इसके अंदर से जो भी डस्ट लगा रहता है उसको आराम से साफ़ कर दो, ऐसे पूरा क्लीन कर दो। और इसका स्प्लिट से जहाँ से हवा आता है उसको भी खोल के कपड़े के साथ या कोई ब्रश या झाड़ू कुछ भी रहता है तो उससे क्लीन करवा लो, तो पूरा क्लीन हो जाता है। उसका एयर फिल्टर भी क्लीन हो गया और ac के अंदर जो डस्ट लगा था वो भी क्लीन हो गया। और फिर ये एयर फिल्टर को लाके आप आराम से ऐसा फिटिंग कर लो, खाली क्लिप जैसा रहता है उसको अंदर घुसा के दबा दो तो ये फिट हो जाता है। तो कुछ इस तरह दोनों एयर फिल्टर को आप फिट कर सकते हो और आराम से आपका ac क्लीन हो गया, साफ़ सफाई हो गया, ना कोई इलेक्ट्रिशियन को और ac टेक्नीशियन को बुलाना पड़ा, आराम से आप खुद ही कर लिए। और इस तरह दबा दो उसका फ्रंट पैनल को और ये लॉक हो गया। अपना ac अभी कम्प्लीटली क्लीन हो गया। अभी रिमोट से आपका ac ऑन करो और ठंडे ठंडे हवा का मज़ा ले लो। Thank you guys.